हाय गाइस welcome और welcome back to my channel guys क्या आपको acne pimples black head white heads की प्रॉब्लम है और आप काफ़ी कुछ ट्राई कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आपके एक्ने पिंपल्स ख़त्म नहीं होते या कुछ टाइम के लिए ख़त्म हो भी जाते हैं तो फिर दोबारा नए पिंपल्स बनने लगते हैं, नए ब्लैक हेड वाइट हेड्स बनना शुरू हो जाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज मैं आपको चार सबसे best anti acne anti pimples anti black head white heads cream के बारे में बताऊँगी, जो कि आपके इन सभी प्रॉब्लम में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। बहुत कम टाइम में बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाली हैं। अब क्योंकि ये क्रीम सारी ही क्रीम मेडिकेटेड हैं तो स्किन डॉक्टर भी इनको रिकमेंड करते हैं और इनके एज सच कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। इन चारों ही क्रीम को लड़के लड़कियाँ दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही इनको इस्तेमाल करके अपने acne, pimples, black head, white heads को ख़त्म कर सकते हैं और ये क्रीम बिल्कुल महँगी नहीं है, बिल्कुल आपके बजट में है। तो चलिए आज इस वीडियो में मैं आपको इन चारों ही क्रीमों के नाम, इनके इंग्रेडिएंट, कैसे ये आपके स्किन में काम करते हैं, क्या इनका प्राइस है, क्या इनकी पैकेजिंग है, ये सब कुछ बताऊंगी। इसलिए आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक वॉच करें, जिससे कि कोई भी इंपॉर्टेंट पार्ट आपसे मिस ना हो और आप ये भी जान पाएँ कि किस तरीके से आपको इन क्रीम को यूज़ करना है, क्या आपको प्रिकॉशन रखनी है, कब तक यूज़ करना है, जिससे कि आपको इसका बेस्ट रिजल्ट मिले और आपके acne, pimples, black head, white heads हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहली क्रीम जो मैं आपको सजेस्ट करूंगी आपके acne, pimples, black head, white heads को रिमूव करने के लिए, वो क्रीम है रेटिनो ए। रेटिनो ए इसका ब्रांड नेम है। इसमें जो एक्टिव इंग्रेडिएंट यूज़ किया गया है वो है ट्रेटिनोइन। ट्रेटिनोइन इसमें 0.05 परसेंट की कॉन्सेंट्रेशन में है। इसके अलावा भी इसकी एक लोअर कॉन्सेंट्रेशन आती है जो है 0.025 परसेंट की, बट मेरे पास अभी जो कॉन्सेंट्रेशन है वो है 0.05 परसेंट की। तो रेटिनो ए एक one of the best cream है इन द मार्केट आपके acne, pimples, black head, white heads को रिमूव करने के लिए। अगर आप इस क्रीम को सही ढंग से यूज़ कर लेते हैं ना, तो ना ये सिर्फ आपके स्किन से acne, pimples, black head, white heads को ख़त्म करती है, बल्कि ये आपकी ओवरऑल स्किन की क्वालिटी को काफ़ी बेटर बना देती है और इसके इस्तेमाल से आपके स्किन लंबे टाइम तक एक्ने, पिंपल्स फ्री रहती है, ब्लैक हेड, वाइट हेड्स आपके चेहरे में कभी नहीं बनेंगे। प्लस आपके स्किन जो है ज़्यादा यंग और ज़्यादा टाइट और ज़्यादा खूबसूरत दिखती है अगर आप इसका इस्तेमाल सही ढंग से करते हैं। रेटिनो ए क्रीम में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है ट्रेटिनोइन और ट्रेटिनोइन क्या होता है कि ये विटामिन ए का एक फॉर्म होता है जो कि हमारे स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। ट्रेटिनोइन एक anti acne, anti pimples agent होने के साथ साथ एक एंटी एजिंग एजेंट भी है, तो इसलिए रेटिनो ए क्रीम को ज़्यादातर लोग एंटी एजिंग ट्रीटमेंट के लिए भी यूज़ करते हैं, लेकिन डॉक्टर इसको मोस्टली एक्ने पिंपल्स के लिए प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये स्किन पे काम कैसे करता है गाइज? ट्रेटिनोइन एक नेचुरल एक्सफोलिएटिंग एजेंट माना जाता है। तो जब आप इसको अपने स्किन पे लगाते हैं तो ये हमारी ऊपरी लेयर को रिमूव करने का काम करता है, उसको एक्सफोलिएट करता है, धीरे धीरे छिल देता है, जिससे क्या होता है कि हमारी ऊपरी लेयर में जो भी दाग धब्बे, पिगमेंटेशन, झाइयाँ वगैरह हैं साथ में वो भी ख़त्म हो जाती हैं। प्लस ये हमारी स्किन में जो एक्स्ट्रा सीबम होता है उसकी प्रोडक्शन पे भी कंट्रोल करता है, जिससे क्या होता है कि हमारे चेहरे में एक्ने पिंपल्स बनने के जो चांसेस हैं वो बहुत कम हो जाते हैं। और ये हमारे स्किन में जितने भी पोर्स हैं ये उनको क्लीन करता है। पोर्स में जितने भी डेड स्किन सेल्स हैं, जितने भी डर्ट है, जितने भी गंदगी है जो कि बाद में एक्ने पिंपल्स का रूप ले लेते हैं, ये आपके पोर्स को डीपली क्लीन करने का भी काम करता है। तो इस प्रोसेस में आपके एक्ने पिंपल्स नहीं बनते। इतना आप इसे यूज़ करते रहते हैं तो आपकी स्किन उतनी बेटर होती रहती है। लेकिन इसके साथ एक प्रॉब्लम भी है जिस वजह से लोग इसको लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ नहीं कर पाते। कुछ लोग इसे बीच में से ही क्विट कर देते हैं। रीज़न ये है कि जब आप इसको लगाना शुरू करते हैं तो शुरू में आपके स्किन इसको एडजस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। और शुरुआती दो से तीन वीक में आपको लगेगा कि आपके स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही है। इसको लगाने के बाद आपके एक्ने पिंपल्स पहले से ज़्यादा बनने लग गए हैं। तो ये इसका एक कॉमन साइड इफ़ेक्ट है जो कि कुछ टाइम के बाद नॉर्मल हो जाता है। तो इसलिए क्या होता है कि कई लोगों को लगता है कि ये क्रीम तो हमें सूट नहीं कर रही है, ख़राब है। तो एक्चुअली में ये इसका एक कॉमन साइड इफ़ेक्ट है जो कि एक तरीके से पॉजिटिव भी है। इससे ये भी पता चलता है कि हाँ, ये क्रीम आपके स्किन में काम कर रही है। तो इस केस में आपको इसको क्विट नहीं करना है। आपको क्या करना है कि अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा इरिटेट होती है तो एक दो दिन गैप करके फिर इसको लगाइए। जब आपके स्किन इसको एडजस्ट कर लेगी देन आप इसको रेगुलर यूज़ करना शुरू कर सकते हैं। एक चीज़ और आप कर सकते हैं, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती है इसे लगाने के बाद तो आप एक अच्छा मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये क्रीम का अगर मैं प्राइस आपको बताऊँ तो आ, ये क्रीम आई थिंक थर्टी या फिफ्टीन ग्राम की है, ट्वेंटी ग्राम की क्रीम है और इसका प्राइस है दो सौ रुपये। दो सौ रुपये इसका प्राइस है जो कि बहुत ही रीज़नेबल प्राइस है। और ये क्रीम आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में बहुत ईजिली मिल जाएगी रेटिनो ए के नाम से। और अगर मैं बात करूँ कि इसको आपको यूज़ कैसे करना है और क्या-क्या प्रिकॉशन आपको रखनी पड़ेंगी जब आप इस क्रीम को यूज़ करते हैं, तो सबसे पहली चीज़ कि रेटिनो ए क्रीम को आपको सिर्फ नाइट में यूज़ करना है जब आप सोने के लिए जाते हैं। तो जैसे आप अपना फेस वॉश करते हैं, एक माइल्ड फेस वॉश से अपना फेस वॉश कर लें, उसके बाद अपने फेस को अच्छे से ड्राई होने दें। उसके पाँच मिनट के बाद आपको रेटिनो ए क्रीम अप्लाई करनी है और अच्छे से स्किन में ऑब्ज़र्व होने दें क्रीम को। अगर आप चाहें तो आप 10 या 15 मिनट के बाद कोई अच्छा मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई लगती है तो आप मॉइस्चराइज़र भी इसके बाद यूज़ कर सकते हैं। रात भर क्रीम को चेहरे पे लगे रहने दें, सुबह क्रीम को वॉश कर लें और फिर आपको यूज़ करना है एक बहुत ही अच्छा सनस्क्रीन जो कि आपके स्किन को एक्चुअल में सन की हार्मफुल यूवी रेज से प्रोटेक्ट करे, क्योंकि फ्रेंड रेटिनो ए जो है आपके स्किन को पील करता है और अंदर से आपकी न्यू स्किन को एक्सपोज करता है जो कि बिल्कुल फ्रेश होती है, बहुत कोमल होती है। तो अगर आप उसको धूप के कांटेक्ट में लाएंगे तो कहीं ना कहीं आपकी स्किन डैमेज होगी, स्किन जल जाएगी। तो इस बात का आपको ख़ास ध्यान रखना है कि आपको अपने स्किन को धूप से प्रोटेक्ट करना ही करना है। तो इसके लिए आप अपने स्किन में एक अच्छे एसपीएफ का सनस्क्रीन अप्लाई करें।
आ, कौन सा अप्लाई करना है इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप लोटस की S P F forty plus sunscreen use कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी सनस्क्रीन है और काफ़ी बजट में भी है। अगर आपको लगता है कि इस क्रीम को लगाने के बाद आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रेड हो रही है या बहुत ज़्यादा ईचिंग आपको हो रही है, बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, तो आप इसको डिसकंटिन्यू कर दें और फिर तीन से चार दिन के लिए अपने चेहरे पे सिर्फ मॉइस्चराइज़र लगाएं और उसके बाद आप इसे दोबारा लगाना स्टार्ट कर सकते हैं। और pregnant lady, breast feeding mother या जो प्रेगनेंसी के लिए प्लान कर रहे हैं वो इस क्रीम को यूज़ ना करें। गाइस, दूसरी बेस्ट क्रीम जो मैं आपको सजेस्ट करूँगी आपके acne, pimples, black head, white heads को रिमूव करने के लिए वो है क्लीनजोल जेल। क्लीनजोल जेल एक mild anti acne, anti pimples, anti black head, white heads gel है जो कि आपके स्किन से black head, white heads, acne, pimples को तो रिड्यूस करती है, साथ में ये आपके ओपन पोर्स के साइज़ को भी कम करती है और आपके स्किन में जो एक्स्ट्रा ऑयल प्रोडक्शन होती है उसको भी ये कंट्रोल करती है। जिन लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली रहती है, चिपचिपी रहती है, तो उनके लिए भी क्लीनजोल जेल काफ़ी अच्छी है। क्लीनजोल जेल के इंग्रेडिएंट की अगर मैं बात करूं तो क्लीनजोल जेल में क्लिंडामाइसिन और निकोटिनामाइड का कॉम्बिनेशन है, जिसमें कि क्लिंडामाइसिन एक एंटीबायोटिक है जो कि आपके स्किन में इन्फेक्शन को फैलने से रोकता है। यानी कि अगर आपका एक पिंपल हो गया है तो वो आगे दो, तीन, चार जो बनते हैं वो नहीं बनेंगे, आपके इन्फेक्शन को ये वहीं पे ही ख़त्म कर देगा। सेकंड इसमें है निकोटिनामाइड, और निकोटिनामाइड को हम बी थ्री के नाम से भी जानते हैं। निकोटिनामाइड में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि स्किन से इन्फ्लेमेशन को कम करता है। स्किन में पिंपल में जो स्वेलिंग होती है, जलन होती है, खुजली होती है, लालपन होता है, ये उसको रिड्यूस करता है। साथ ही निकोटिनामाइड में हीलिंग की बहुत अच्छी कैपेसिटी होती है, तो ये आपके पिंपल को जल्दी ठीक होने में हेल्प करता है। निकोटिनामाइड आपके स्किन में एक्स्ट्रा ऑयल को भी कम करता है और साथ ही ये आपके ओपन पोर्स के साइज़ को भी रिड्यूस करता है। तो निकोटिनामाइड और क्लिंडामाइसिन का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन माना जाता है आपके एक्ने पिंपल्स को रिड्यूस करने के लिए। गाइस, अब बात कर लेते हैं तीसरी बेस्ट क्रीम की। तीसरी बेस्ट क्रीम कौन सी है जो आपके एक्ने पिंपल्स को रिमूव कर दे और आपके ब्लैक हेड, वाइट हेड्स को ख़त्म कर दे? तो तीसरी बेस्ट क्रीम है एडेप्लिन जेल। एडेप्लिन जेल का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। ये एक्ने पिंपल्स ट्रीटमेंट में यूज़ की जाने वाली एक बहुत ही कॉमन ऑइंटमेंट है जो कि मोस्टली स्किन डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। तो एडेप्लिन होता क्या है? गाइस, एडेप्लिन एक सिंथेटिक यानी कि मैन मेड रेटिनॉइड है और रेटिनॉइड का काम जो होता है वो हमारे स्किन को एक्सफोलिएट करने का होता है। ये हमारे जो एपिडर्मिस होती है उसको, उसमें जो डेड स्किन सेल्स होती है ये उसको रिड्यूस करती है। एडेप्लिन आपके स्किन में ऑयल प्रोडक्शन को कम करती है, ऑयलनेस को कम करती है, ये आपके एक्ने पिंपल्स पे बहुत ही इफ़ेक्टिवली काम करती है। स्किन में जो एक्टिव पिंपल्स होते हैं ये उनमें इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करके उनको जल्दी सुखाने का काम करती है और साथ ही साथ आपकी जो पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपर पिगमेंटेशन होती है ये उसको भी रिड्यूस करती है। ओवरऑल एडेप्लिन हमारे स्किन में ट्रेटिनोइन की तरह ही काम करता है, क्योंकि ट्रेटिनोइन भी एक रेटिनॉइड है, लेकिन ट्रेटिनोइन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है कंपेयर टू एडेप्लिन, तो इसलिए ट्रेटिनोइन से इरिटेशन भी स्किन में ज़्यादा होती है। तो आप कह सकते हैं कि एडेप्लिन एक लेस इरिटेट करने वाला ऑइंटमेंट है, जिससे कि आप अपने acne pimples, black head, white heads को रिड्यूस करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। एडेप्लिन 0.1 परसेंट जेल फॉर्म में अवेलेबल है और 15 ग्राम की ये ट्यूब आपको दो सौ बीस रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी। गाइस, एक्ने पिंपल्स को रिड्यूस करने के लिए चौथी बेस्ट क्रीम जो मैं आपको सजेस्ट करूँगी वो है benzoyl peroxide gel. Benzoyl peroxide actually इस जेल का की इंग्रेडिएंट है और इस क्रीम का नाम है Benzac AC two point five percent gel. Benzac AC two point five percent gel को आप माइल्ड टू मॉडरेट और सीवियर एक्ने ट्रीटमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव जेल है। इस जेल में यूज़ होने वाला मेन इंग्रेडिएंट बेंजोइल पेरोक्साइड एक most common over the counter ingredient है, जो कि एक्ने पिंपल्स ट्रीटमेंट में काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है एक्ने पिंपल्स के ट्रीटमेंट में। एक्चुअली बेंजोइल पेरोक्साइड को जब आप अपने स्किन पे अप्लाई करते हैं तो ये आपके स्किन में डीपली पेनिट्रेट होता है, जिससे कि आपके पोर्स को अनक्लॉग करता है और पोर्स में जो भी सीबम, गंदगी, डेड स्किन सेल्स है ये उससे निकाल देता है और आपके पोर्स बिल्कुल क्लीन हो जाते हैं, आपके स्किन को ऑक्सीजन मिल पाता है और ये एक्ने कॉजिंग बैक्टीरिया को भी किल कर देता है, जिससे कि आपके चेहरे में एक्ने पिंपल्स नहीं बनते और जो एक्टिव एक्ने पिंपल्स हैं उनको भी ये रिड्यूस कर देता है। गाइज, इस क्रीम को भी आपको सिर्फ नाइट में यूज़ करना है। इनफैक्ट इन सभी क्रीमों को आपको सिर्फ नाइट में यूज़ करना है, डे टाइम पे ये क्रीम आपको यूज़ नहीं करनी है। और जब भी आप इस तरीके का कोई ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं तो अपने स्किन को हमेशा आपको सन की हार्मफुल यूवी रेज से प्रोटेक्ट करना है। इसके लिए आप एक सनस्क्रीन ज़रूर ज़रूर अप्लाई करें। गाइस, ये चारों ही क्रीम मैंने आपको अपने एक्सपीरियंस्ड और रिसर्च के बेस्ड पे सजेस्ट की हैं, लेकिन फिर भी इन क्रीम को यूज़ करने से पहले आप अपने एंड पर भी एक रिसर्च ज़रूर कर लें। एंड ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको ज़रूर ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा है तो इस वीडियो को ज़रूर अपना लाइक दें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।